सरोकार।
नमस्कार, prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आप देख रहे हैं प्राइम पब्लिक और सरकार, जिसमें हमारे संवाददाता जिले जिले, क्षेत्र क्षेत्र और विधानसभाओं में जाके बात कर रहे हैं जनता से और जान रहे हैं उनका मूड क्या है, आने वाले चुनाव में किसकी सरकार बनाना चाहती है जनता, किन चीजों से खुश है और किन चीजों से नाखुश है जनता, सभी चीजों के बारे में बात कर रहे हैं हमारे संवाददाता। तो आज किन मुद्दों पे बात हुई है और किसकी सरकार बनाना चाहती है जनता, देखिए।
उत्तर प्रदेश चुनाव 2022 के चौथे चरण का अंतिम पड़ाव आ चुका है। आज चौथे चरण के चुनाव प्रचार की अंतिम दिन है। हालांकि रायबरेली जनपद में दिग्गजों का पूरी तरह से जमावड़ा रहा है। कहीं ना कहीं अमित शाह हो, चाहे राजनाथ सिंह हो, चाहे कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी रही हो, सभी ने रायबरेली में अपना दमखम दिखाया है। अब तेईस तारीख को होने वाले मतदान के पूर्व रायबरेली की जनता का मूड जानने के लिए prime TV की टीम से रायबरेली की सदर विधानसभा सीट पर मौजूद है। हमारे साथ कुछ साथी हैं, आइए जानते हैं ये किन किन मुद्दों पर अब की बार सरकार को चुनना चाह रहे हैं। क्या परिचय है आपका?
राहुल राहुल वाजपेयी।
वाजपेयी जी, चुनाव बिल्कुल नजदीक है, तेईस तारीख को वोटिंग होनी है, तो रायबरेली की जनता किन मुद्दों पर अब की बार वोट कर रही है?
विकास पे विकास पे वोट करेगी और जो योगी सरकार ने जो किया है उस पे वोट करेगी।
नहीं, विपक्ष तो बहुत हमलावर है कि महंगाई है, आवारा जानवर से लोग परेशान हैं।
खुद के जानवर छोड़ दिए जाते हैं। चाहिए कि अपने जानवर अपने वहाँ बंद रखें हैं? ये कोई तरीका थोड़ी ना हुआ कि रोड पे अपने जानवर छोड़ दे और सरकार को दोषी बनाए, ऐसा नहीं हो सकता।
तो सदर विधानसभा की सीट पर अब की बार किसका परचम लहराएगा?
सिर्फ अदिति सिंह, कमल का फूल।
कमल का फूल, कमल का फूल लहराएगा। कहीं ना कहीं जो है भारी मतों से जीतने की बात कर रहे हैं। हमारे साथ कुछ और साथी हैं, ये जानते हैं इनका क्या कहना है। क्या परिचय है आपका?
अफरोज आलम।
अफरोज जी, चुनाव बिल्कुल नजदीक है, तेईस तारीख से मतदान है, तो रायबरेली सदर विधानसभा की जनता आपकी बार क्या मूड बनाई है?
उत्तर प्रदेश में इस बार आवारा पशु जो है योगी जी की छोड़े हुए, वो सिर्फ किसान के फसल ही नहीं चर गई, वो कमल का फूल भी चर गई। कमल का फूल चर गई।
कमल का फूल चल गई, इनका कहना है।
वो विपक्ष कहता ही है, वो हमेशा कहता रहेगा, ऐसा नहीं, जितने चलेंगे उससे ज़्यादा निकल आएंगे।
जितने चलेंगे उससे ज्यादा निकल आएंगे, कहना। हमारे साथ कुछ और साथी आइए जानते हैं उनका क्या कहना। क्या परिचय भाई साहब?
हसन।
हसन जी, चुनाव है तो रायबरेली सदर विधानसभा की जनता आपकी बार किस मूड में है?
बदलाव के मूड में पूरी तरीके से। इस महंगाई को आम जनता बर्दाश्त नहीं कर पा रही है।
सब कुछ महंगा हो चुका है, सब कुछ महंगा, पेट्रोल सौ के पार है, तेल दो सौ के पार है और आम जनजीवन बिल्कुल ख़राब है। इस वजह से बिल्कुल बदलाव चाहते हैं हम लोग। तो
सरकार तो ये दावा कर रही है कि हमने उज्ज्वला गैस दिया, गरीबों को जो मुफ्त राशन दिया और प्रधानमंत्री आवास दिए, तो क्या इन बातों का रायबरेली की जनता पे कोई असर नहीं होगा?
एक एक वक्त के राशन देने से अगर किसी का पेट चल जाए तो फिर कोई काम ही ना करे। एक वक्त के राशन से तो पेट चलेगा नहीं। हम यही चाहते हैं कि बदलाव आए, महंगाई कम हो और बस यही सब चीज़ें हैं।
महीने में।
महंगाई हो। हमारे साथ कुछ और साथी आइए जानते हैं उनकी क्या मूड है। क्या परिचय है आपका?
संदीप पांडे।
चुनाव आ चुके हैं पांडे जी, तेईस तारीख को मतदान होता है, तो रायबरेली सदर विधानसभा की जनता क्या मूड बनाए है?
रायबरेली सदर की जनता ने भाजपा की ओर मूड बना लिया है। यहाँ पर भाजपा ने अपना सबसे डमी कैंडिडेट उतारा था, लेकिन सपा ने उससे भी बेकार कैंडिडेट उतारा है, इसलिए परिवर्तन की ओर ना जाके भाजपा को वोट देने की जनता ने गुजारिश हो
नहीं, कैंडिडेट देख के वोट दे रहे हैं या पार्टी देख के?
पार्टी देख के दिया जा रहा है।
नहीं, आपने कहा डमी कैंडिडेट उतारे, क्या अच्छा कैंडिडेट अगर उतारा जाता तो आप भाजपा को वोट ना करते?
सपा की ओर जीत निश्चित थी।
कैंडिडेट की कमी बता रहे हैं यहाँ पर कुछ लोग हमारे साथ, कुछ साथी और है, आइए जानते हैं इनका क्या मूड। क्या परिचय भाई साहब?
एसपी मौर्य है, मैं स्वास्थ्यकर्मी हूँ अपने रायबरेली रायबरेली जनपद में सीएससी में कार्यरत, हरचंदपुर में कार्यरत हूँ।
तो क्या है रायबरेली की जनता का मूड अब की बार?
बेरोजगारी इतनी ज़्यादा है, हम वर्तमान की सरकार की बात कर लें तो वो एक समूह का चयन भी कराते हैं तो बताते हैं रोजगार दिए हैं। समूह का मतलब होता है कि आप स्वरोजगार दे रहे हैं, रोजगार नहीं दे रहे हैं। और इन पाँच सालों में वर्तमान सरकार ने जो युवाओं के साथ सबसे ज़्यादा बेहद तरीके से दुर्व्यवहार किया है, उसके लिए इस बार हर हर हालत में परिवर्तन होगा।
नहीं, क्या आपके ऊपर पुरानी पेंशन का जो वादा है, तीन सौ यूनिट बिजली फ्री का वादा है, ये क्या है?
पुरानी पेंशन की बात की जाए तो हर व्यक्ति अपने परिवार के लिए ही काम करता है और जब उसका रोजगार नहीं होगा, उसका भविष्य नहीं होगा कि रिटायरमेंट होने के बाद उसकी क्या दिक्कतें होती हैं। नई जो पेंशन प्रणाली है उसकी बात करें तो महज चार हज़ार रुपये, यानी अभी जो वर्तमान में सैलरी मिल रही है उसके रिटायर्ड होने के बाद सिर्फ महज चार हज़ार और छः हज़ार रुपये में क्या परिवार का भरण पोषण हो पाएगा?
तो क्या वर्तमान सरकार को आप कितने नंबर देना चाहते हैं?
अगर वर्तमान सरकार की बात करें तो हम तो यही चाहते हैं कि कम से कम इनको जीरो नंबर दिया जाए, बहुत अच्छा नहीं है।
जीरो नंबर दिया जाए। कहीं ना कहीं जो है महंगाई के मुद्दे पर जो है सरकार पूरी तरह से फेल नजर आ रही है। हमारे साथ कुछ और साथी आइए जानते हैं इनका क्या मूड है। क्या नाम है आपका?
नीरज कुमार मिश्रा।
मिश्रा जी, चुनाव आ चुके हैं, तेईस तारीख को मतदान होना है चौथे चरण का, तो रायबरेली की जनता अब की बार क्या मूड बनाए है?
जी। रायबरेली की जनता जो मूड बनाया ठीक बनाया, लेकिन योगी जी की ये कमी है, जो पशु आवारा पशु हैं इनके लिए गौशाला बनाना चाहिए, गौशाला नहीं बनाया। इसके लिए जो है जितना हमारे पास ये घर का है धान गेहूँ, वो भी हम बिया बो के आते हैं, बिया वापस नहीं आता। प्रतिबंध गाँव गाँव बछड़े पे नहीं लगाते हैं, यही समझो गड़बड़ी है। और सरकार सही है, सरकार बननी चाहिए, कोई शिकवा शिकायत नहीं है।
अब की इस चुनाव में आपको क्या लग रहा है कि 2022 में सरकार कौन बनाएगा?
योगी जी की सरकार बनेगी।
योगी सरकार क्या आप नाराज़गी दूर हो गई?
नहीं नहीं, नाराज़गी अपनी जगह, लेकिन देश हित की बात है। हम देश देश।
देश हित की बात है, कहीं ना कहीं जो है वो देश हित सर्वोपरि। हमारे साथ कुछ साथी और है, आइए जानते हैं इनका क्या कहना, क्या परिचय आपका?
राज।
राज्य चुनाव है तो रायबरेली की जनता क्या मूड बना रही है?
रायबरेली की जनता इस बार विकास के मुद्दे को लेकर वोट करेगी।
बाबा जी तो कह रहे हैं कि 10 मार्च के बाद बुलडोजर बिल्कुल तैयार है, एक हाथ में बुलडोजर एक हाथ में विकास।
देखिए, धमकी दे के वोट नहीं लिए जा सकते किसी को,
नहीं तो बुलडोजर तो माफियाओं पे चल रहा है, इससे आम आदमी को तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
लेकिन उनके बीजेपी के जो कैंडिडेट हैं वो वीडियो वायरल करके कह रहे हैं कि बुलडोज़र आ रहे हैं, आप लोग सब बीजेपी को वोट नहीं करेंगे तो ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा ये।
तो क्या भारतीय जनता पार्टी लोगों से डरा के वोट ले रही है?
और क्या, बिल्कुल
तो आप किसको क्या मूड बनाए हैं, बदलाव का मूड है कि सरकार अच्छी है?
नहीं नहीं, फुल बदलाव का मूड है।
बदलाव के मूड में है रायबरेली की जनता। हमारे साथ कुछ साथी और है, ये जानते हैं इनका क्या मूड है। क्या नाम है आपका?
हमारा नाम है अनिल सिंह।
अनिल जी, चुनाव है तो फिर आपकी बार क्या मूड है जनता का?
जी। हम तो ये चाहते सरकार सबसे प्रथम भूमिका होती है सुरक्षा देना, दूसरी पानी, बिजली, सड़क, और लोगों को राशन भी दे रही है। अगर चाहते कि आलू प्याज भी फ्री मिलने लगे, पेट्रोल भी फ्री मिलने लगे, गाड़ी भी फ्री मिले और गिट्टी मोरंग सब भी फ्री मिले, तो ये तो अपनी सोच है। बाकी सरकार सुरक्षा और बिजली पानी यही दे सकती है, सब कुछ फ्री नहीं दे सकती।
तो योगी सरकार से कितना संतुष्ट हैं आप?
अब संतुष्ट हैं तभी तो हम बता रहे हैं संतुष्ट हैं भाई। सुरक्षा मिल रही, बिजली मिल रही, पानी मिल रहा और लोगों को राशन मिल रहा। अगर आलू प्याज भी सस्ता चाहते हो फ्री मिल जाए तो ये तो संभव नहीं है, तो हम ही को करना पड़ेगा।
विपक्ष आरोप लगा रहा है कि धर्म का ध्रुवीकरण हो रहा है, धर्म के आधार पर बीजेपी वोट मांग रही है।
जी। जी। नहीं, हम धर्म नहीं मानते, हम विकास पे मान रहे हैं कि विकास होता है, सुरक्षा मिल रही है, बिजली मिल रही, पानी मिल रही, सड़क मिल रही। ये सरकार का काम है आलू प्याज देना और तेल पेट्रोल देना, ये सब सरकार का काम नहीं है। हमारी जिम्मेदारी, हमारी इसकी कर्तव्य है कि खुद उसको खुद करें।
वर्तमान सरकार से कितना कितने नंबर देना चाहेंगे आप सरकार को?
और तो हम तो ये यही कहेंगे लोग हमारे बात से कि हम बीजेपी के, तो हम तो हंड्रेड परसेंट देना चाहेंगे।
हंड्रेड परसेंट देना चाहे। कहीं ना कहीं ये मिली जुली एक राय आ रही है लोगों की, महँगाई पर सरकार को घेरा जा रहा है, लेकिन कानून व्यवस्था के मुद्दे पर जो है वो सराहा भी जा रहा। हमारे साथ कुछ साथी और हैं, ये जानते हैं इनकी क्या राय। को मतदान होना है तो रायबरेली विधानसभा की जनता क्या मूड बनाए है?
रायबरेली की जनता पूरी तरीके से बदलाव के मूड में है।
क्योंकि योगी जी ने सबसे अहम मुद्रा छात्र मुद्दा छात्रों के लिए रोजगार का है। रोजगार कहीं है नहीं। योगी
योगी जी कह रहे थे हमने पाँच लाख रोजगार दिए हैं।
योगी जी एक भी डेटा दिखा देना, पाँच लाख की बात करते हैं, किसी एक को दिखा दें योगी जी। छात्रों पर लाठी चल रही है, रेलवे की परीक्षाएं 2019 लोकसभा चुनाव के पहले फार्म भरवा लिया, आज तक भर्ती नहीं हुई है। मोदी योगी दोनों झूठ बोल रहे हैं, रोजगार मुद्दे पर टोटल जीरो है। योगी मोदी दोनों जीरो हैं। प्रदेश पूरी तरीके बदलाव होगा, सौ के नीचे होगी भाजपा सरकार प्रदेश में।
सरकार कह रही है कि माफिया जो है वो अब नहीं है, महिलाएं पूरी तरह से सुरक्षित हैं, हमने गैस दी, हमने राशन दिया, हमने घर दिया।
गैस राशन पे नहीं चलेगा, सामाजिक सुरक्षा बहुत जरूरी। हाथरस में देख रहे हैं, बुलंदशहर में देख रहे हैं, चारों तरफ घटनाएं हो रही हैं रेप की महिलाओं के साथ। योगी जी पता नहीं क्या कर रहे हैं। अभी लखीमपुर में घटना हुई, वहाँ बुलडोजर चल ही नहीं रहा है। प्रदेश की जनता जितना बुलडोजर बुलडोजर योगी जी कह रहे हैं, चुनाव लोग बुलडोजर चुनाव चिन्ह देख रहे हैं, कमल भूल ही गए हैं। अब किस टोटल बदलाव के मूड में है जनता पूरी तरीके से।
जनता बदलाव के मूड में है। आपका कहना है कि ये बुलडोजर ही दिख रहा है। हमारे साथ एक साथी और है, आइए जानते हैं इनका क्या कहना है। क्या परिचय है आपका?
शैलेंद्र कुमार यादव।
शैलेंद्र जी, चुनाव है तेईस तारीख को।
चुनाव है, अपनी सरकार बदलाव होना जरूरी है। अगर बदलाव नहीं होगा तो ये आगे आने वाले समय में आदमी और बेरोजगार हो जाएंगे। ठीक है भैया, अभी कोई रोजगार नहीं हुआ, आदमी केवल परेशान है इस सरकार से। बोलते हैं कि गुंडा राज खत्म है, गुंडा राज किसी सरकार में न खत्म हुआ न होगा। योगी सरकार में क्या कम गुंडा राज हुआ? बहुत हुआ।
कई माफियाओं पे कार्रवाई हुई है, गैंगस्टर लगा है, उनकी संपत्तियां जब्त करी गई हैं।
वो तो जब जिसका सरकार बनता है विपक्ष के ऊपर सभी हावी होते हैं, चाहे हमारी सरकार बने चाहे आपकी बने, ठीक है। तो इसी प्रकार से भाजपा भी देख रही है, जो बुलडोजर महाराज कहा जाता है विपक्ष के लिए भारी है इस समय, सत्ता में है, ठीक है। इसी प्रकार से दूसरा भी पार्टी आएगा तो उनके ऊपर भी हावी हो जाएगा, ऐसा नहीं है। और बाकी बेरोजगारी तो बहुत ज़्यादा चरम सीमा पर,
सदर विधानसभा की जनता का क्या मूड है अब की बार?
बस बदलाव चाहिए।
अदिति सिंह से संतुष्ट नहीं है आप लोग या पार्टी से नाराजगी है?
संतुष्टि है पर लेकिन हमको कि बदलाव है ऊपर से, सरकार सरकार चेंज होनी चाहिए।
सरकार बदल रही है, सरकार बदल रही है। रायबरेली सदर विधानसभा की जनता का मूड यही है कि महंगाई और बेरोजगारी, आवारा जानवरों पर सरकार को घेरा जा रहा है, लेकिन महिलाओं की सुरक्षा, कानून व्यवस्था और माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई पर सरकार को सराहा भी जा रहा है। ये तो आने वाले दस मार्च का परिणाम ही बताएगा क्या होगा। फिलहाल रायबरेली की जनता की मिली जुली एक प्रतिक्रिया ही है। कैमरामैन विपिन के साथ ओम शंकर शुक्ला, prime TV, रायबरेली।
तो आपने जाना कि जनता का क्या है चुनावी मूड। कुछ लोग तो सरकार के काम से काफी खुश नजर आ रहे हैं, तो वहीं कुछ लोग चाहते हैं परिवर्तन। तो आखिर परिवर्तन होगा 2022 में या फिर सत्ता फिर से दोहराई जाएगी, ये वक्त बताएगा। लेकिन अभी जनता की क्या राय है ये जानने के लिए देखते रहिए प्राइम पब्लिक और सरकार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।